नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त राकेश और आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे भूकंप आने के कारण, अर्थात भूकंप आने के क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से भूकंप आते हैं, या भूकंप आने के कौन-कौन से कारण हैं। सबसे पहले देखते हैं कि भूकंप आने के कारण क्या हैं। पृथ्वी के अंदर कभी-कभी अचानक हलचल होती है तो भूकंप आते हैं। जब पृथ्वी के अंदर कभी-कभी अचानक हलचल होती है तो भूकंप आते हैं। तो पहला कारण यही होगा कि पृथ्वी के अंदर जब कभी अचानक हलचल होती है तो भूकंप आते हैं। जैसे पृथ्वी है और उसके अंदर जब कभी भी अचानक हलचल होती है तो भूकंप आते हैं। ज्वालामुखी उद्भेदन के कारण भी भूकंप आते हैं। जो ज्वालामुखी उद्भेदन होता है उसके कारण भी भूकंप आते हैं। कभी-कभी भूगर्भ के अंदर बनने वाली गैसें जलवाष्प कमजोर भूपटल को तोड़कर ऊपर निकलती हैं या ऊपर निकलने की कोशिश करती हैं, जिससे भूकंप आते हैं। जब कभी भी भूकंप भूगर्भ सॉरी भूगर्भ के अंदर जब कभी भी भूगर्भ के अंदर बनने वाली गैसें या जलवाष्प कमजोर भूपटल को तोड़कर ऊपर निकलती हैं, ऊपर निकलने की कोशिश करती हैं, जिससे भूकंप आते हैं। ज्वालामुखियों के समान ही ज्वालामुखियों के समान ही भूकंप भी प्रशांत महासागर के तटीय भागों में अधिक मात्रा में आते हैं। ज्वालामुखियों के समान ही भूकंप भी प्रशांत महासागर के तटीय भागों में अधिक मात्रा में आते हैं। जापान में भूकंप बहुत आते हैं। सबसे ज़्यादा भूकंप कहाँ पर आते हैं? जापान देश में आते हैं। भारत में हिमालय का पर्वतीय प्रदेश, भारत में हिमालय का पर्वतीय प्रदेश भूकंप का मुख्य क्षेत्र है। भारत में कहाँ पर आते हैं? हिमालय का पर्वतीय प्रदेश, जहाँ पर भूकंप का मुख्य क्षेत्र है। तो हे गाइस, यदि आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, comment करें और शेयर करें। धन्यवाद।